जब शुरुआत में मुझे किसी ने फास्टिंग के बारे में बताया, मैंने उस पर ध्यान नहीं दिया। मैंने सोचा कि ये कोई फालतू की चीज़ है, खाना छोड़ने से आखिर होगा ही क्या। मेरा दिमाग फास्टिंग के सिद्धांत को मानने से मना करता रहा। मैं बार बार इसके बारे में सुन रहा था, लेकिन फिर मैंने इस पर गौर करना शुरू किया और जब मैं समझ गया कि फास्टिंग आखिर में है क्या, खासकर इंटरमिटेंट फास्टिंग, तो मुझे महसूस हुआ कि आपकी सेहत के लिए फास्टिंग सबसे बढ़िया चीज़ है। वजन कम करने के लिए इससे बढ़िया और शक्तिशाली कोई दूसरा काम नहीं है। इससे आपको कई प्रॉब्लम्स का उपचार मिल जाएगा, जिनमें कैंसर भी शामिल है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि इससे सेहत से जुड़ी अधिकांश प्रॉब्लम्स पर निशाना साधा जाता है, और ये प्रॉब्लम्स हैं इंसुलिन रेजिस्टेंस और माइटोकॉन्ड्रिया की खराबी। आप जो कुछ भी कर रहे हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे धीरे धीरे और तेजी से इसकी शुरुआत कर सकते हैं। इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या है? ये कोई डाइट नहीं है, ये खाने और नहीं खाने का पैटर्न है। आप वही काम कर रहे हैं जिसके लिए आपका शरीर डिजाइन किया गया था। हमारा शरीर 24 घंटे कुछ ना कुछ खाते रहने के लिए डिजाइन नहीं किया गया है और उसके कारण आपका वजन बढ़ जाता है, इन्फ्लेमेशन होने लगती है, दिमाग के सेल्स खराब हो जाते हैं और इम्यून सिस्टम काम नहीं कर पाता। इसलिए अगर हम ये चीज़ रिवर्स कर देते हैं और बार बार खाने की आदत छोड़ देते हैं तो कई तरह की चमत्कारी चीजें होने लगती हैं। अंदरूनी स्तर पर कुछ खास हार्मोन्स में बदलाव आने लगते हैं, आपका इंसुलिन कम होने लगता है, जिसकी मदद से आप अपने फैट सेल्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। जब भी इंसुलिन बढ़ता है, आप फैट का इस्तेमाल नहीं कर पाते। फैट सेल्स का इस्तेमाल करने के लिए आपको इंसुलिन कम करना ही पड़ेगा। अगर आप ये समझ जाते हैं तो वजन कम करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। आपको इन हार्मोन्स को एडजस्ट करना होगा, इंसुलिन कम से कम रखना होगा और फिर हमें ग्रोथ हार्मोन को भी एक्टिवेट करना होगा। क्या आप जानते हैं कि ग्रोथ हार्मोन फास्टिंग के जरिए एक्टिवेट हो सकता है? एक बहुत अच्छा संकेत है जिससे आपको पता चल जाता है कि ये काम कर रहा है, और ऐसा तब होता है जब आपकी भूख खत्म होने लगती है। जरा थोड़ी देर के लिए इस बात पर गौर करें। जब भी आप किसी प्रोग्राम से जुड़े रहने की कोशिश करते हैं तो भूख आपके आड़े आ सकती है। अगर आपको कम भूख लगेगी और आप हमेशा खाने की तलाश नहीं करेंगे तो चीजें आपके लिए आसान होती जाएंगी। मुझे लगता है कि भूखा रहने से आपकी ज्ञान प्रणाली बेहतर होने लगती है। जब मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग करता हूं तो मेरा दिमाग बहुत अच्छी तरह काम करता है। पहले मुझे कोई अंदाजा नहीं था कि बार बार खाते रहने की आदत कैसे मेरे दिमाग को क्षति पहुंचा रही है और कैसे मेरा दिमाग धुंधला रहा है। मुझे लगता था कि मेरे सिर पर हमेशा एक हेलमेट रखा हुआ है। ऐसा लगता था कि मेरे सामने एक घना बादल है और मैं कभी उससे बाहर नहीं निकल पाऊंगा। इसलिए दिमाग के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग शानदार है और इससे आपको फोकस करने में मदद मिलेगी, आप ध्यान लगा पाएंगे, आपकी मेमोरी बेहतर होने लगेगी और फिर इससे आपका मूड भी अच्छा होने लगेगा। पहले अगर आपको डिप्रेशन था, एंजाइटी थी, तो इन प्रॉब्लम्स से आपको छुटकारा मिल जाएगा। मुझे मालूम नहीं है कि आपने वो वीडियो देखा है या नहीं, मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा। ये कहानी उस इंसान की है जो खुदकुशी करना चाहता था। वो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में था और वो भूखा रहकर खुद को मारने का प्लान कर रहा था। वो अपने कमरे में गया और उसने अपना कमरा बंद कर दिया।
वो अपने बिस्तर पर सो गया। पहले दिन वो उठा और कुछ नहीं हुआ। वो दूसरे दिन उठा और फिर भी नहीं मरा। वो तीसरे दिन उठा और उसे पहली बार अच्छा महसूस होने लगा। उसका डिप्रेशन दूर हो गया था। उसने कमरे का दरवाजा खोला और बाहर आया। खुद से कहने लगा कि उसे अच्छा महसूस क्यों हो रहा है, ऐसा पहले कभी महसूस नहीं हुआ। उसने खुद से कहा कि वो अपनी जान नहीं ले सकता। वो इंटरनेट पर फास्टिंग से जुड़ी जानकारियां जुटाने लगा, सर्च करने लगा कि कुछ नहीं खाने पर क्या होता है और उसे फास्टिंग की बेहतरीन जानकारी मिली। वो मेरी वेबसाइट पर भी गया। उसका वजन कम होने लगा, उसका डिप्रेशन दूर हो गया, खुदकुशी की भावना दूर हो गई। वो अब बहुत खुश रहता है, उसे बहुत ज्यादा सफलता हासिल हुई है और ये सब कुछ फास्टिंग जैसी चमत्कारी चीज से शुरू हुआ। इसलिए फास्टिंग से आपको अपना दिमाग फिक्स करने में मदद मिलेगी। आपको ये भी समझना होगा कि फास्टिंग का मतलब स्टार्विंग नहीं है। स्टार्विंग में आपका शरीर मांसपेशियों का प्रोटीन और विभिन्न ऑर्गन्स को खाने लगता है और शरीर से फैट लगभग खत्म ही हो जाता है। आपके शरीर का फैट आपको जीवित बचे रहने में तब मदद करता है जब आप कुछ नहीं खाते। चलिए इस पर थोड़ा गौर करते हैं। जब आप कुछ नहीं खाते, आपका शरीर एनर्जी हासिल करने के लिए मांसपेशियों को नहीं खाएगा। ये सबसे पहले और कुछ समय तक एनर्जी के लिए आपका फैट बर्न करेगा। जब फैट खत्म हो जाएगा, उसके बाद शरीर मांसपेशियों को बर्न करने लगेगा और उस सिचुएशन को स्टार्विंग कहते हैं। लेकिन आपको ये भी समझना होगा कि बहुत सारे लोगों में बहुत सारा फैट होता है और मांसपेशियों तक पहुंचने में काफी लंबा समय लग जाएगा। एक औसत इंसान के शरीर में उसके फैट सेल्स के अंदर लगभग एक लाख कैलोरीज एनर्जी मौजूद रहती है। एक औसत इंसान जिसका वजन भी ज्यादा नहीं है, उसमें एक लाख कैलोरीज फैट होता है। इसलिए अगर आप कुछ एक बार खाना नहीं खाएंगे तो आप भूखा नहीं मरेंगे। लेकिन अजीब तब होता है जब कोई इंसान फास्टिंग शुरू करता है और सोचता है कि क्या वो इतने घंटे बिना खाए रह भी सकता है या नहीं। फिर वो इंसान ये सोचकर बहुत ज्यादा खा जाता है कि कहीं ये उसकी आखिरी मील तो नहीं है। बात कुछ ऐसी है कि जब कुछ दिनों बाद आपको इसकी आदत पड़ जाती है, तब स्थिति आपके लिए आसान हो जाती है और आपको परिणाम दिखने लगते हैं। आप में ज्यादा आत्मविश्वास पैदा हो जाता है, भूखा रहने पर भी आपको कुछ नहीं होता। भावनात्मक स्तर पर आप खुश रहेंगे। नंबर दो, आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होने लगेगा। मैं प्रोलॉन्ग फास्टिंग की बात भी करना चाहता हूं और इससे आपके शरीर पर क्या असर पड़ता है। यहाँ हम कुछ दिनों या थोड़े लंबे समय के लिए फास्टिंग करते हैं और उससे आपके इम्यून सिस्टम के स्टेम सेल्स बढ़ाने और जनरेट करने में मदद मिलती है। ऐसा करके आप एक नए इम्यून सिस्टम का निर्माण करते हैं, जो बेहद अनोखी बात है। फास्टिंग की दूसरी अच्छी बात यह है कि इसके जरिए आप ऑटोफेजी नाम की स्थिति पैदा कर सकते हैं। ऑटोफेजी का मतलब होता है खुद को खाना। आपके शरीर के सेल्स पुराने क्षतिग्रस्त सेल्स को साफ करते हैं, उनका कायाकल्प करते हैं और उन्हें नए सेल्स में बदल देते हैं। इसे हम कचरा सफाई अभियान कह सकते हैं।
इससे शरीर के क्षतिग्रस्त सेल्स साफ होने लगते हैं और नए सेल्स बनने लगते हैं और इसीलिए लोग फास्टिंग करते हैं, खासकर रोजाना और नियमित रूप से की जाने वाली इंटरमिटेंट फास्टिंग। ये एंटी एजिंग प्रभाव पैदा करती है। इससे आप जवान दिखने लगेंगे, आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी, जोड़ों का दर्द कम हो जाएगा, इन्फ्लेमेशन कम होने लगेगी। अब इन्फ्लेमेशन की थोड़ी बात करते हैं। जरा सोचिए कि कितनी सारी बीमारियों का कारण इन्फ्लेमेशन है, जिनमें हार्ट की बीमारी, ऑटोइम्यून बीमारियां और अर्थराइटिस भी शामिल हैं। इन्फ्लेमेशन इन सभी का कारण है। दूसरा फायदा यह है कि जब आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं तो आपकी ग्रोसरी का बिल बहुत कम आने वाला है, क्योंकि आप स्नैक्स खरीदने से बच जाएंगे, आप बार बार खाने से बच जाते हैं। मैंने आकलन किया है कि एक औसत इंसान हर महीने ऐसे फूड्स कम खाकर सात हजार से चालीस हजार तक बचा सकता है। मैं ये भी कहना चाहता हूं कि फास्टिंग का मतलब ये नहीं है कि आप कम कैलोरीज खाना शुरू करेंगे। जब आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं तब खाना खाने की जरूरत कम हो जाती है और आपका शरीर ज्यादा कुशल होता जाता है, इसलिए कम कैलोरीज में भी आपका काम चल जाता है। न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता कम हो जाती है क्योंकि आपका शरीर अनुकूल हो जाता है। अगर हमारा मेटाबॉलिज्म धीमा है तो हमारा वजन कम नहीं होगा और इसलिए फास्टिंग आपका मेटाबॉलिज्म सुस्त नहीं करती, ये मेटाबॉलिज्म की कार्यप्रणाली को रिपेयर करती है। कभी कभार आप एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच जाते हैं जहां आप वजन कम करने की कोशिश करते हैं और आपका वजन उससे ज्यादा कम नहीं होता। आपका वजन उस स्तर पर पहुंचने के बाद कम नहीं होता और इंसुलिन रेजिस्टेंस उसके पीछे का कारण होता है। जब आप कुछ समय के लिए फास्टिंग करते हैं, आप उसे ठीक कर सकते हैं और उस सेट पॉइंट को नीचे लेकर आ सकते हैं। इसलिए फास्टिंग के जरिए आप अपने मेटाबॉलिज्म को रिपेयर करते हैं, क्योंकि सुस्त मेटाबॉलिज्म के पीछे का कारण इंसुलिन ही है। आपको याद होगा कि इंसुलिन ही वो मुख्य कारण है जिससे हमें पता चलता है कि आप फैट बर्न करेंगे या नहीं करेंगे। हम फास्टिंग के जरिए इंसुलिन का स्तर कम कर सकते हैं। फास्टिंग करने या बार बार खाने की आदत छोड़ने से आपको अपने लिए बहुत ज्यादा समय मिलने लगेगा, क्योंकि आप निरंतर खाना खाने और उसे पकाने से बच जाएंगे। ये आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहेगा। फास्टिंग का एक बड़ा फायदा ये भी है कि इससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को रिसेट होने का मौका मिल जाएगा। इसलिए अगर आप निरंतर कुछ ना कुछ खाते रहना बंद कर देंगे तो डाइजेस्टिव सिस्टम निरंतर काम करने से बच जाएगा। ऐसा करने से आपकी ब्लोटिंग कम हो जाएगी, आंतों की इन्फ्लेमेशन भी कम होने लगेगी और आपको बड़े फायदे मिलने लगेंगे। चलिए अब शुरुआती पॉइंट की बात करते हैं। मान लेते हैं कि आप रोजाना तीन बार भोजन करते हैं और आप स्नैक्स भी खाते हैं। सबसे पहले आपको स्नैक्स खाना बंद करना होगा। रात के खाने के बाद भी कुछ हल्का फुल्का खाना बंद करें। हमें स्नैक्स से बचना होगा और तीन बार ही भोजन करना होगा। ये पहला स्टेप है और अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आप शरीर में सुधार करना शुरू कर पाएंगे। दूसरे स्टेप में आपको अपना ब्रेकफास्ट छोड़ना होगा। ये काम आप धीरे धीरे या एक बार में कर सकते हैं।
शायद मैं एक बात बताना भूल गया हूं कि ये काम आसान बनाने के लिए आपको कम कार्ब वाली डाइट लेना शुरू करना होगा। ये कोई प्राथमिकता नहीं है, लेकिन इससे आपको मदद मिलेगी। मैं ये इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आप अपना कार्बोहाइड्रेट कम करते हैं, आप ज्यादा फैट बर्न कर पाते हैं क्योंकि आपका इंसुलिन कम होने लगता है। बार बार खाने की आदत और कार्ब खाने से इंसुलिन बढ़ने लगता है। अगर आप कार्ब कम कर लेते हैं तो आपको ब्रेकफास्ट छोड़ने में बड़ी आसानी रहेगी क्योंकि ऐसा करके आप रात को सो जाएंगे और पूरी रात आपकी फास्टिंग चलती रहेगी और जब आप सुबह उठेंगे आपको बिल्कुल भी भूख नहीं लगेगी। हम कार्ब इसलिए खाते हैं क्योंकि हमें इसकी आदत है और ये हमारी परंपरा का हिस्सा है। हमें हमेशा बताया गया है कि ब्रेकफास्ट दिन का सबसे महत्वपूर्ण भोजन है, जो पूरी तरह से एक झूठ है और ऐसा हमसे उन्हीं कंपनियों ने कहा है जो ब्रेकफास्ट के लिए फूड बेचती हैं। लेकिन आमतौर पर अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी सुबह की भूख जाती रहेगी। आप जितना चाहें उतनी देर भूखा रह सकते हैं। मान लेते हैं कि आप शुरुआत कर रहे हैं और आप सुबह के 10 बजे तक ही भूखा रह पाते हैं, तो आप उस समय पर या 11 बजे अपना ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। आपको इस समय को तब तक बढ़ाते जाना है जब तक कि आप लंच के समय तक नहीं पहुंच जाते। आपका ब्रेकफास्ट और लंच एक ही समय पर हो जाएगा। आमतौर पर मैं लंच के समय जब पहली बार कुछ खाता हूं तो मैं उस समय पर अंडे या बेकन खा लेता हूं, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि आप भी वैसा ही करें। मान लेते हैं कि आप दोपहर के 12 बजे ब्रेकफास्ट और लंच एक साथ करते हैं, दूसरी बार आप शाम को 6 बजे भोजन कर लेते हैं। ऐसा करके आप एक दिन में दो बार भोजन कर रहे होंगे। दोपहर 12 से शाम 6 के बीच आपको 6 घंटे की ईटिंग विंडो मिल जाएगी और आप 18 घंटों की फास्टिंग कर पाएंगे। आप इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं। ऐसा करना बहुत आसान है और आपको इससे कई फायदे मिल जाएंगे। कई लोग ऐसा करते हैं और उन्हें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। मान लेते हैं कि हम तेजी से वजन घटाना चाहते हैं और मान लेते हैं कि हमें इससे सभी फायदे नहीं मिल रहे हैं। नंबर तीन, आपको दो मील्स के बीच के समय को कम करना होगा। आप चार घंटे की ईटिंग विंडो और 20 घंटों की फास्टिंग का पालन करेंगे। इससे आपको कई अतिरिक्त फायदे मिलेंगे। वजन कम होगा और पेट की चर्बी भी कम होने लगेगी। इस स्थिति में आप अपना लंच दोपहर बाद करते हैं। मान लेते हैं कि आप दोपहर दो बजे लंच करते हैं और फिर आप शाम को छह बजे दूसरी बार भोजन करते हैं। इससे आपको चार घंटे की ईटिंग विंडो मिल जाएगी। लेकिन आप दोपहर 12 बजे लंच करके शाम चार बजे भी अपना डिनर कर सकते हैं। इसलिए आपके पास कई विकल्प हैं, जो आपको अच्छा लगे आप उसे फॉलो कर सकते हैं। मैं ईटिंग विंडो की कुछ बात बताना चाहता हूं। आमतौर पर लोग कहेंगे कि ये एक ईटिंग विंडो है, मैं जितना मन करे उतना खा सकता हूं। वैसे अगर आप ऐसा नहीं करेंगे और दिन भर में केवल दो बार ही खाएंगे, मिसाल के तौर पर 12 और 4 बजे, और इसके बीच कोई स्नैक्स नहीं खाएंगे, तो आपको ज्यादा फायदे मिलेंगे। हालांकि अगर आप पहली बार शुरुआत कर रहे हैं तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप अपनी ईटिंग विंडो में जो खाना चाहते हैं आप वो खा सकते हैं, लेकिन ईटिंग विंडो में ही खाएं और आपको 20 घंटों की फास्टिंग करनी है। 20 घंटों की फास्टिंग से आपको कई अतिरिक्त फायदे मिल जाएंगे, लेकिन चलिए इसे अगले स्तर पर लेकर जाते हैं। चलिए ओमैड यानी कि एक दिन में एक मील की बात करते हैं।
इससे आपको 23 घंटों की फास्टिंग और एक घंटे की ईटिंग विंडो मिल जाएगी। मेरा मानना है कि 50 की उम्र से ऊपर के हर एक इंसान को ये काम करना चाहिए क्योंकि बुढ़ापे में आपको ज़्यादा फूड की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं रह पाते और दिन भर में एक बार भोजन आपके लिए अच्छा रहेगा और आपको 23 घंटों की फास्टिंग मिल जाएगी। इससे आपको कई शानदार फायदे मिलेंगे। मैं इसके साथ एक दूसरी चीज़ भी बताना चाहता हूँ, जिसे पीरियोडिक प्रोलोंग फास्टिंग कहते हैं। अगर हम नियमित तौर पर इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं और उसके साथ हम पीरियोडिक प्रोलोंग फास्टिंग करते हैं, यानी कि आप अब दो दिन से लेकर सात दिन या उससे लंबे समय तक फास्टिंग करेंगे, तो उससे आपके इम्यून सिस्टम के स्टेम सेल्स बढ़ने लगेंगे। इम्यून सिस्टम बेहतर होने लगेगा, आपका दिमाग रिपेयर होने लगेगा, या आप अर्थराइटिस को ठीक कर सकते हैं या कई स्वास्थ्य समस्याएं ठीक कर सकते हैं। आप कैंसर की रोकथाम भी कर सकते हैं। कैंसर के लिए आप जितने भी काम कर सकते हैं उनमें से प्रोलोंग फास्टिंग सबसे शक्तिशाली काम है। मैंने अपने दूसरे वीडियोस में कैंसर पर चर्चा भी की है। वो वीडियो आपको मेरी वेबसाइट पर भी मिल जाएंगे क्योंकि मुझे यहाँ से उन्हें हटाना पड़ गया था। एक ऐसे इंसान हैं जिन्हें चौथी स्टेज का प्रोस्टेट कैंसर था। डॉक्टरों ने उन्हें घर जाने के लिए कह दिया था, कहा कि उनका इलाज संभव नहीं है। वे कई तरह की जानकारियां जुटाने लगे और उन्होंने कई तरह की चीजें आजमाई, लेकिन जिस चीज ने उनकी असल में मदद की वो थी प्रोलोंग फास्टिंग। उन्होंने लंबी फास्टिंग की और उसकी बदौलत वो इस सिचुएशन को रिवर्स कर पाए और उन्होंने चौथी स्टेज के कैंसर से छुटकारा पाया, जो कि बेहद गंभीर स्थिति मानी जाती है। वे इतने सालों बाद अभी भी जिंदा हैं और उनका एक यूट्यूब चैनल भी है। मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा। उन्होंने इस पर एक किताब भी लिखी है। कई काम किए हैं और हम दोनों ने एक वैज्ञानिक स्टडी को भी फंड किया था जो यूरोप में बहुत महंगी है, जिसमें हमने एक मेडिकल इलाज को सिद्ध किया था और उसकी बात हम किसी दूसरे वीडियो में करेंगे। कहने का मतलब ये है कि कैंसर को मारने के लिए प्रोलोंग फास्टिंग बेहद शक्तिशाली है, क्योंकि जब आप फास्टिंग करते हैं आपके जेनेटिक्स और आपके जीन्स बड़े पैमाने पर जीवित रहने के लिए एक साथ आ जाते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो पुराने समय में भी हमारे शरीर ने कई बार भुखमरी का सामना किया है। इसलिए एक सुरक्षात्मक कार्यप्रणाली के तौर पर जब आप स्टारवेशन को अपनाते हैं या भूखे रहते हैं तो शरीर में जीवित रहने वाली कई चीजें विकसित होने लगती हैं, कई बीमारियां खत्म होने लगती हैं। आप अपने खास जीन्स को अपग्रेड करके कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम फास्टिंग कर रहे हैं और हम उसे ज्यादा शक्तिशाली बनाना चाहते हैं तो हमें उसके साथ कुछ दूसरे काम भी करने होंगे। मैं कार्ब कम करने की बात कर चुका हूं, जिसे हम कीटोजेनिक डाइट कहते हैं। अगर आप ये काम करेंगे तो इससे चीजें बहुत ज्यादा तेज गति से काम करेंगी। मुझे लगता है कि ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं और एक साथ मिलकर बढ़िया काम करते हैं। अगर आप कसरत करेंगे तो आप इसे अगले स्तर पर लेकर जा सकते हैं, क्योंकि ये सारे काम कई चीजों में सुधार करते हैं।
इनसे इंसुलिन कम होता है, ग्रोथ हार्मोन बढ़ता है, जीने की कार्यप्रणाली और हमारी सेहत बेहतर हो जाती है। जरा सोचिए कि जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपकी सेहत बढ़ाने के लिए क्या करता है। मैं किसी लक्षण को दबाने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कई चीजों के बारे में कह रहा हूं। डॉक्टर खाने से जुड़ी समस्या के मूल सिद्धांत की बात करते नहीं हैं। डॉक्टर फास्टिंग तकनीक का जिक्र नहीं करते। डॉक्टर आपको कसरत करने के लिए कह सकते हैं, लेकिन आमतौर पर वे उन साइड इफेक्ट्स को ठीक करने की बात करते हैं जो आपको जंक फूड्स खाने, शराब पीने, तनाव और अन्य कारणों से हो सकते हैं। डॉक्टर इन्हीं चीजों पर ध्यान देते हैं। मैंने इस पर गौर किया और सोचा कि हेल्थ केयर की ऐसी क्या बात है जिससे आपकी सेहत अच्छी हो सकती है। मुझे लगता है कि इस पर कोई गौर नहीं करता। अगर आपकी हड्डी टूटती है, आपको चोट लग जाती है, तो आपको डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है कि जब केवल लक्षण का ही इलाज किया जाता है तो ऐसा दिखता है कि सिस्टम सही नहीं है, जहां हम सेहत को सुधारने पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। किसी औसत इंसान को इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, उसके पेट पर चर्बी जमा होती है, वजन जरूरत से ज्यादा रहता है, बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन रहती है, उसे एक्टोपिक फैट का सामना भी करना पड़ता है। ये एक ऐसा फैट है जो फैट सेल्स के अंदर नहीं जा पाता, फैट सेल टूट जाता है और इसलिए फैट वास्तव में फैट सेल्स के ऊपर जमा होने लगता है। ये फैट आपके ऑर्गन्स जैसे कि लिवर के ऊपर और दूसरे ऑर्गन्स के आसपास जमा होने लगता है, जिसे विसेरल फैट कहते हैं। इसीलिए आपके पेट पर चर्बी जमा हो जाती है। अगर आप खड़े होकर अपने पैर देखने की कोशिश करते हैं और बीच में आपका बड़ा पेट आ जाता है, तो इसका मतलब ये है कि आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस है। आपने कुछ दूसरी चीजों के बारे में भी शायद सुना होगा जिनमें कोई सच्चाई नहीं है, जहां हमें बताया जाता है कि दिन भर में छह बार खाना सेहतमंद है। हमें एक आइडिया दिया जाता है कि भूख को मिटाने के लिए हमें कुछ खाते रहना पड़ेगा ताकि आप जरूरत से ज्यादा खाने से बचे रहें। ये बात पूरी तरह से गलत है, क्योंकि जब आप छोटी मील्स खाते हैं तो उससे आपको लगभग डेढ़ घंटे बाद फिर से भूख लग जाती है। इसलिए आपको छोटी मील्स खाने का आइडिया देकर आपको खाते रहने के लिए प्रेरित किया जाता है। और इसलिए इंटरमिटेंट फास्टिंग का मतलब होता है आपको थोड़ी थोड़ी देर में खाने से बचना चाहिए। हमें यह भी सुनने को मिलता है कि आपको सब कुछ सामान्य मात्रा में खाना चाहिए, आप सब कुछ खा सकते हैं, कोई भी फूड खराब नहीं होता। ये बात बिल्कुल बकवास है, क्योंकि जब भी आप सामान्य मात्रा में कार्बोहाइड्रेट खाते हैं तो आपको उससे प्रॉब्लम हो सकती है। और गहरी कीटोसिस में पहुंचने के लिए, जिसे हम फैट बर्निंग की स्टेट कहते हैं, उसके लिए आप सामान्य मात्रा में प्रोटीन तो खा सकते हैं, लेकिन आप सामान्य मात्रा में कार्बोहाइड्रेट नहीं खा सकते। एक औसत इंसान अपनी कैलोरीज का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा कार्बोहाइड्रेट से हासिल करता है और हम जानते हैं कि इससे आपको कोई फायदा नहीं मिलता। महिलाओं के फास्टिंग करने के विषय पर आप क्या कहेंगे? आपने शायद सुना होगा कि फास्टिंग थायराइड के लिए अच्छी नहीं है और कुछ स्टडीज दिखाती हैं कि इससे टी थ्री थायराइड हार्मोन का एक्टिव फॉर्म थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि थायराइड काम करना बंद कर देगा, क्योंकि हाइपोथायराइडिज्म का पता लगाने के लिए टी थ्री नहीं बल्कि एक दूसरे हार्मोन की जांच की जाती है जो पिट्यूटरी ग्लैंड से निकलता है, जिसे थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहते हैं। इन स्टडीज में इसकी मात्रा हमेशा नॉर्मल आती है, क्योंकि जब आप कम कार्ब वाली डाइट लेना शुरू करते हैं या आप इंटरमिटेंट फास्टिंग करते हैं और आप फैट बर्न करना शुरू करते हैं, आपका वजन कम होने लगता है, आपका मेटाबॉलिज्म भी स्वस्थ होने लगता है और टी थ्री की आवश्यकता कम होने लगती है और आपको इसकी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आपका शरीर अधिक कुशलता से फैट बर्न करने लगता है। अब अगले पॉइंट पर चलते हैं।
आपने ये पहले भी सुना होगा और मैंने इसका जिक्र भी किया है कि लोग कहते हैं फास्टिंग का मतलब स्टार्विंग है, फास्टिंग खतरनाक है। मैं आपको बता दूं कि बार बार खाते रहना खतरनाक है। हम ये एक्सपेरिमेंट पहले भी कर चुके हैं, हम जान गए हैं कि इंटरमिटेंट फास्टिंग स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है। मैं आपको कुछ चीज़ों की जानकारी देना चाहता हूँ। सबसे पहले न्यूट्रिशन की बात करते हैं। अगर आप न्यूट्रिशन की कमियों के साथ इसकी शुरुआत कर रहे हैं तो आपको सुनिश्चित करना होगा कि आप कुछ खास न्यूट्रिएंट्स लें जिनसे इनकी कमी दूर हो जाए। न्यूट्रिएंट्स की दो मुख्य कैटेगरीज हैं जिनकी मैं सलाह देता हूं। पहला है बी विटामिन्स, जिसे आप न्यूट्रिशन यीस्ट से प्राप्त कर सकते हैं, और दूसरा है इलेक्ट्रोलाइट। नमक भी इलेक्ट्रोलाइट का ही हिस्सा है, लेकिन मैं आपको नमक लेने की भी सलाह देता हूं क्योंकि कई बार लोग सोचते हैं कि नमक कोई इलेक्ट्रोलाइट नहीं है। अगर आप इन्हें लेते हैं तो आपको keto flu, keto fatigue, keto rash और कई दूसरी प्रॉब्लम्स से छुटकारा मिल जाएगा जो तब पैदा होती हैं जब आप ट्रांजिशन के इस चरण में प्रवेश करते हैं। देखिए, खाने का उद्देश्य होता है आपको एनर्जी और पोषण प्रदान करना। मुख्य रूप से पोषण आपको विटामिन्स, मिनरल्स और दूसरी चीजों से मिल जाएगा जिनकी हमें जरूरत होती है, और हम इन्हें कैलोरीज के बिना ले सकते हैं। लेकिन ईंधन का क्या? अगर आप कुछ खाएंगे नहीं तो आपको ईंधन कहाँ से मिलेगा? ईंधन आपको फैट से मिलेगा। जब आप कुछ नहीं खाते, आपका शरीर फैट को बर्न करके एनर्जी प्राप्त करता है। आप फैट ईंधन में स्विच करते हैं। बहुत सारे लोगों में फैट होता है जिसे वे बर्न नहीं कर पाते क्योंकि उनका इंसुलिन बहुत ज्यादा रहता है, क्योंकि वे बार बार खाते रहते हैं। वे बहुत ज्यादा कार्ब खाते हैं। इंटरमिटेंट फास्टिंग एक बहुत अच्छा तरीका है जिसके जरिए आप शरीर में जमा फैट को बर्न कर पाते हैं और उसे प्राथमिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल कर पाते हैं। हमारा शरीर इसी तरह डिजाइन किया गया है कि अगर खाना उपलब्ध ना हो तो वो फैट बर्न करके एनर्जी प्राप्त कर पाए। जहां तक विटामिन्स की बात है, क्या इन्हें लेकर आप कीटोसिस से बाहर निकल जाएंगे? ऐसा नहीं होगा, आप बिल्कुल ठीक रहेंगे क्योंकि विटामिन्स में कैलोरीज नहीं होती, बशर्ते आप ऐसे विटामिन्स ले रहे हैं जिनमें शुगर या कोई दूसरी चीज मौजूद है। आप कॉफी, चाय और पानी पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जूस और ऐसी चीजें ना पिएं जिनमें शुगर मौजूद रहती है। चलिए आखिरी पॉइंट पर चलते हैं। जब आप ये काम करेंगे, आप शरीर को सेहतमंद हीलिंग प्रदान करेंगे, आप अपने शरीर को विभिन्न तरीकों से ठीक करेंगे। अगर आपकी मांसपेशियां खराब हैं तो आप ग्रोथ हार्मोन स्टिमुलेशन की मदद से नई मांसपेशियां विकसित कर सकते हैं। यानी कि जब आप फैट कम करने और मांसपेशियां विकसित करने की प्रोसेस से गुजर रहे होंगे तो कई बार ऐसा हो सकता है कि आपका वजन एक लेवल से नीचे ना गिरे। अगर ऐसा होता है तो ये बिल्कुल ना सोचें कि तरीका काम नहीं कर रहा है, तरीका काम कर रहा है। अपने कपड़ों का साइज देखें, अपनी भूख पर ध्यान दें। क्या आपकी भूख खत्म हो रही है तो अपने शरीर को थोड़ा और समय और अनुकूलित होने का मौका दें और उससे आपको पता चल जाएगा कि इंटरमिटेंट फास्टिंग के पैटर्न्स के आधार पर आपको डाइट को कम करना है या बढ़ाना है। अब अगले बेहद महत्वपूर्ण वीडियो की बात करते हैं जिसमें आपको बताया गया है कि आपको फास्टिंग के समय क्या पीना चाहिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।